तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे टिप्स के बारे में जो अगर आप एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या फिर अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आपको ये सब चीजें वाइल स्टडिंग ध्यान रखनी चाहिए। छोटी-छोटी चीजें हैं, अक्सर हम ये चीजों को नजरअंदाज कर देते हैं बिल्कुल, ठीक है। तो अगर आप ये चीज को ध्यान दोगे तो डेफिनेटली आप लोग का कुछ ना कुछ चेंजेस आपके लाइफ में, आपके शेड्यूल में, आपके बाकी चीजों में देखने मिल जाएगा, ठीक है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले, that is number one point जो कि आप देख पा रहे हो स्क्रीन के ऊपर, ठीक है, मेक अ स्टडी प्लेस। अक्सर क्या होता है कि हम एज ए स्टूडेंट जब होते हैं तो हम एक स्टडी प्लेस नहीं बनाते जिसके से बहुत बुरा इफेक्ट होता है। ये मेरे साथ भी पर्सनली हुआ है। कभी-कभी क्या होता है कि हम एज ए स्टूडेंट्स कभी यार किचन में जाके पढ़ लिया, ठीक है, मतलब मैं किचन में पढ़ता था, इसके लिए मैं सबसे पहले मेरे मुंह से किचन निकला, लेकिन नॉर्मल तौर पे सबका एक बेडरूम होता है। आज के डेट में देखोगे तो बहुत सारे लोग अच्छे घराने से है तो खुद का एक बेडरूम होता है, तो वो लोग बेडरूम में पढ़ते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जिनका थोड़ा सा बोलते हैं ना ज्वाइंट फैमिली होती है, घर छोटा होता है तो वो लोग अपने हॉल में पढ़ लेते हैं, लिविंग रूम में पढ़ लेते हैं, ठीक है। कुछ लोग जो है जमीन पे बैठ के पढ़ लेते हैं, कुछ कॉरिडोर में पढ़ लेते हैं। तो इससे क्या होता है कि बार बार जब अपना एक पोजीशन को चेंज करते हो ना तो उससे आपका मेंटली इफेक्ट ना बहुत फर्क पड़ता है। ये एक साइकोलॉजी में रिसर्च किया गया है कि अगर कोई एक व्यक्ति, एक स्टूडेंट अगर एक ही जगह पे रोज उसी जगह से सालों से उसी जगह पे पढ़ रहा है और वो पढ़ाई कर रहा है, स्टडी कर रहा है, याद कर रहा है, और एक दूसरा स्टूडेंट है जो अलग-अलग जगह पे जा रहा है पढ़ने के लिए, लाइक वो कभी इधर पढ़ लिया, कभी किचन में पढ़ लिया, कभी आ, मतलब बेडरूम में पढ़ लिया, कभी हॉल में पढ़ लिया, कभी टीवी देखते देखते पढ़ लिया, तो ऐसे अलग-अलग जगह से पढ़ रहा है ना, तो दोनों में बहुत फर्क होता है। जो पहला इंसान था जो एक ही जगह पे पढ़ रहा है उसका कॉन्सेंट्रेशन लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, because उसको पता है उस जगह की वाइब्स क्या है, एक एनर्जी अपने आप क्रिएट हो जाती है। और जो दूसरा जगह, दूसरा जो व्यक्ति था उसको यार चेंज करना पड़ रहा है, बार बार चीजें अलग अलग कर रहा है, तो उसका कॉन्सेंट्रेशन नहीं बैठता, एनर्जी लेवल ऑटोमेटिकली कम हो जाती है। नंबर वन पॉइंट समझा? तो आपको अपना एक प्लेस बना लेना है। जैसे मैंने अपना किचन, जो मेरा किचन था, तो अक्सर क्या होता था कि मेरा घर छोटा था, ठीक है, ज्वाइंट फैमिली थी, तो बेडरूम में और हॉल में जगह मिलता नहीं था, मतलब बेडरूम तो था ही नहीं, वन आर के था जब मैं स्टूडेंट था अप टू इंजीनियरिंग तक, ठीक है, एक आर के यानी एक रूम और एक किचन था। तो रूम में पप्पा मम्मी या फिर पप्पा जॉब पे रहेंगे तो बहन रहती थी मेरी, तो वहां पे सब लोग रहते थे, तो मुझे जगह मिलता नहीं था, तो मैं कैसे पढ़ूं, ठीक है ना, ये दिक्कत हो जाती थी। तो मैं सोचता था कि यार मैं किसी को डिस्टर्ब भी नहीं करना चाहता हूँ, सुबह सुबह मम्मी किचन का काम करके खत्म हो जाता था दस बजे, तो मैं वहां पे किचन में अपना मैंने क्या किया था, जो भी शीट्स मैंने आपको बोले थे ना टाइम टेबल वाले अपने दीवारों पे चिपकाओ, तो मैंने वो किचन में चिपका रखे थे और उसी जगह पे मैं डेली बैठता था। एक वो जगह था मेरा, और एक और मेरा जगह था जो कि टेरेस था, उस बिल्डिंग का जो टेरेस था वहां पे एक पेड़ था, मतलब टेरेस के ऊपर ही जो बोलते हैं ना गमले में लगाया होता है एक पेड़, ठीक है, और वो पेड़ था केले का पेड़। तो वहां पे केले के पेड़ के पास मैं बैठता था, मुझे पता नहीं क्यों अच्छी वाइब्स आती थी वहां पे, बट मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि आप केले के पेड़ के पास बैठो, आपको जहां अच्छा लगता है बैठो, लेकिन कोई एक या दो ही जगह बनाना, बार बार चेंज मत करना, उससे अच्छी एनर्जी आएगी और आप स्टडी कर पाओगे। सेकंड चीज, give enough time to study. अब आपने स्टडी प्लेस तो बना लिया, पढ़ ही नहीं रहे हो, ठीक है ना, दिन भर खेल रहे हो, दिन भर कुछ अलग ही कर रहे हो, भलता सही कर रहे हो, तो यार ये नहीं होगा। आपने अगर कुछ चीजें बनाई, आपने अगर कुछ गोल बनाया है तो आपको एनी how वो चीज के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, आपको एनी how उस चीज पे पढ़ना पड़ेगा।
ठीक है, तो पढ़ाई बहुत ज्यादा जरूरी है, तो आपको पढ़ाई स्टार्ट करनी पड़ेगी, whatever in which standard you are, वो आप पढ़ो, ठीक है, जो भी सिलेबस है आप पढ़ो। थर्ड चीज, take breaks between the study. अब ये भी होता है कि जब स्टडीज हम करते हैं तो कभी-कभी हमारा दिमाग थक जाता है, यार दो घंटा पढ़ लिया, या फिर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आधा घंटा आज पढ़ रहा हूं लेकिन मन नहीं हो रहा है। कभी-कभी होता है ना कि हमारा मन कहीं और होता है, या फिर कभी-कभी ऐसा लगता है कि यार आज मेरे से याद ही नहीं हो रहा है, मैं कितना भी कोशिश कर रहा हूं आंसर लर्न ही नहीं हो रहा है। तो ये सबके साथ होता है, सिर्फ आप ही नहीं हो, ये मेरे साथ भी हुआ है। जो स्कॉलर से स्कॉलर व्यक्ति है 90-99% वाला, उसके साथ भी ये चीज हुआ होगा, डेफिनेटली हुआ रहेगा। तो आपको करना क्या है, आपको बस सिंपली क्या करना है कि जब भी आपको महसूस होगा कि यार ये मुझे पढ़ने नहीं हो रहा है, मुझे याद नहीं हो रहा है, तो कोशिश करना कि और मैक्स टू मैक्स 15-20 मिनट आधे घंटे तक खींचो। अगर आप उसको खींच पा रहे हो और फिर आपका मूड नॉर्मल हो जा रहा है और फिर आपका पढ़ रहे हो तो ठीक है, लेकिन अगर फिर भी वो करने के बाद भी आपका मन स्टेबल नहीं है तो आप ब्रेक लो। क्या करोगे, ब्रेक लो। और मैंने आपको कई सारे टेक्निक बताई है, ब्रेक द चेन मेथड बताया, पोमोडोरो टेक्निक तो है ही, एक घंटे में 45 मिनट पढ़ लो, 15 मिनट ब्रेक ले लो, फिर 45 मिनट पढ़ लो, 15 मिनट ब्रेक ले लो। इससे आपका दिमाग भी सर्कुलेट होता रहेगा और ठंडक मिलती रहेगी, रिलैक्स मिलता रहेगा और आप कंटिन्यूस याद भी कर सकते हो, स्ट्रेट 4-5 घंटे पढ़ सकते हो। तो इस तरीके से ब्रेक लेते रहना।